global variable क्या होता है? <clears throat> जैसे पहले हमने देखा कि local variable किसी भी फंक्शन के उसी फंक्शन के बॉडी तक ही लिमिट है, लेकिन ग्लोबल क्या है कि ये कोई भी फंक्शन पूरे प्रोग्राम में एक्सेस कर सकता है। जाहिर है वैसे भी नेम से ही हमें वही पता चल रहा है कि ग्लोबल है तो यानी कि सबके लिए अवेलेबल है, और local है तो लोकल ही अवेलेबल है। तो और एक और बात ध्यान देने वाली बात है कि अगर कोई भी हमारा local जो वेरिएबल है, अगर हम उसमें कुछ वैल्यू असाइन ना करें तो उसमें गार्बेज वैल्यू आ जाता है, और गार्बेज वैल्यू को हम डिफाइन ही नहीं कर सकते कि कितना है, वो कंपाइलर जितना दिल करता है उतना उसमें वो असाइन कर देता है गार्बेज वैल्यू कुछ भी। लेकिन अगर वो global variable है तो उसमें जो होगा हमेशा जीरो जीरो वो असाइन कर देगा अगर हम उसमें वैल्यू असाइन ना करें। जैसे यहाँ पे ए बी, ए में फाइव, बी में फोर, अगर यहीं पे मैंने अगर सी भी डिक्लेयर कर दिया, यहाँ पे सेमी कॉलन ये हटा दिया मैंने, तो यहाँ पे जो सी है तो सी में हमने कोई भी वैल्यू असाइन नहीं कर रहे हैं, तो जब सी में हमने कोई वैल्यू असाइन नहीं किया तो लेकिन ये global variable है तो इसमें ज़ीरो जो है ऑटोमेटिकली क्या बोलते हैं असाइन हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, मेन फंक्शन है तो मेन ये तीनों को एक्सेस कर सकता है और वॉइड ये भी तीनों को एक्सेस कर सकता है, मतलब कोई भी फंक्शन। हाँ, यहाँ पे एक बात जो ध्यान देने वाली है कि अगर ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि अच्छा ठीक है, मैंने वो क्योंकि फुली डिफरेंट होते हैं, जैसे ये global variable हो गया, अगर सेम मैंने अपने local में भी नेम दे दूँ, वैसे अगेन मैंने वैसा ही किया कि यहाँ पे ए और सी, तो अगर ऐसा कभी कंडीशन आता है कि global variable का जो नेम है वही हमारे local में भी रखा, तो जो प्रेफरेंसेज, प्रेफरेंसेज नहीं, प्रायोरिटी, प्रायोरिटी जो मिलेगा वो local को मिलता है। यहाँ पे जैसे ए और सी हो गया तो मैंने यहाँ पे प्रिंट किया परसेंट ए और सी, तो अगर जब हम ए और सी के वैल्यू को प्रिंट करेंगे, यहाँ पे सी भी है और यहाँ पे भी सी है, तो अब सपोज कि इसमें सी में हमने कुछ वैल्यू असाइन नहीं किया तो यहाँ पे गार्बेज आएगा। लेकिन अगर ये वाला ग्लोबल वाला सी अगर नहीं है हमारे पास, तो अब यहाँ पे जब प्रिंट करेंगे तो ए में तो हमारा कुछ भी वैल्यू नहीं है, यहाँ पे फाइव है लेकिन यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी, लेकिन यहाँ वाले ए में कुछ असाइन नहीं किया तो यहाँ पे गार्बेज है। और लेकिन अगर हमने असाइन कर दिया सपोज कि वन, तो यहाँ पे जो होगा वन आएगा और सी, सी हमने यहाँ पे सी भी डिक्लेयर कर दिया है और लेकिन यहाँ पे सी डिक्लेयर नहीं है, तो यहाँ पे जो आ, क्या बोलते हैं, यहाँ पे जो सी होगा यहाँ पे टू दे देते हैं तो यहाँ पे टू आ जाएगा। तो यानी कि ये प्रेफरेंसेस किसको मिल गया, local को मिल गया। और यहाँ पे लेकिन अगर यहाँ पे मैंने ए को रिमूव कर दिया, तो ज़ाहिर है यहाँ पे ए नहीं है तो यहाँ पे एरर नहीं आएगा। तो उस वक्त अगर यहाँ पे ए नहीं रहेगा तो ये वाला एक्सेस होगा और यहाँ पे हमारा जो वैल्यू आएगा फाइव। तो बस एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि अगर local variable है और global variable का नेम सेम है तो जो प्रायोरिटी मिलेगी वो local variable को मिलेगी, और अगर नंबर local variable और global variable दोनों का नेम डिफरेंट है तो ज़ाहिर है कोई कॉन्फ्लिक्ट की बात ही नहीं है। तो मेरे ख्याल से global variable क्लियर हो गया। global variable की हमें तब ज़रूरत पड़ती है जैसे कोई एक ही वेरिएबल है और उसको हम हर फंक्शन में यूज़ करना चाहते हैं। तो हो गया कि और क्या है, अच्छा कोई ना, वो वैसे जब हम प्रोग्राम करेंगे वक्त मिला तो उसमें पता चलेगा कि आखिर इसका वास्ट यूज़ किया। वैसे भी जब आप खुद से प्रोग्राम करोगे आपको खुद ऐसे रिक्वायरमेंट आ जाएगी कि आपको लगेगा काश एक ऐसा वेरिएबल होता है जिसको जो कि फंक्शन के बाहर मतलब क्लोज होने के बाद भी वो मतलब हम उसको एक्सेस कर पाते, तो उस जगह पर हम के global variable यूज़ कर सकते हैं।